Madhu Kalash channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ कक्षा 10 Hindi CourseB के पाठ्यक्रम से Viren Dangwal जी द्वारा लिखित कविता तोप। ये कविता मैं पुस्तक से पढ़ूंगी और फिर उसका अर्थ बताऊंगी। तो कविता कुछ इस प्रकार है। कंपनी बाग के मुहाने पर धर रखी गई है यह अठारह सौ सत्तावन की तोप, इसकी होती है बड़ी संभाल। विरासत में मिले कंपनी बाग की तरह साल में चमकाई जाती है दो बार। अंग्रेज़ों के ज़माने में कंपनी बाग बनाए गए थे। अंग्रेज़ों के आने से पहले भारत में बागों में घूमने का, मॉर्निंग वॉक का कोई सिस्टम नहीं था। अंग्रेज़ों के आने के बाद कंपनी बाग बनाए गए क्योंकि उन्हें मॉर्निंग वॉक की आदत थी। तो ये कविता उसी कंपनी बाग की है और इस पंक्तियों में ये बताया गया है कि कोई कंपनी बाग है, उसके मुहाने पर, मुहाने पर मतलब प्रवेश द्वार पर वह तोप रखी गई है जो अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में काम आई थी। और इस तोप की बड़ी संभाल होती है, जैसे हम विरासत में मिली चीज़ों की करते हैं। विरासत में मिली चीज़ें वे होती हैं जो हमें पूर्वजों से मिलती हैं और जिन्हें हम खोना नहीं चाहते, जिनकी स्मृतियाँ, जिनकी यादें हम संभाल कर रखना चाहते हैं। तो इस तोप की संभाल बिल्कुल उसी तरह होती है जैसे हम विरासत में मिली चीज़ों की करते हैं। और यह साल में दो बार चमकाई जाती है। कविता में ये दो बार, दो बार जो हैं वो बताई नहीं गई हैं, लेकिन ये साल में दो बार जो चमकाई जाती हैं वे दो बार हैं, 26 जनवरी और 15 अगस्त। सुबह शाम कंपनी बाग में आते हैं बहुत से सैलानी, उन्हें बताती है यह तोप कि मैं बड़ी ज़बर, उड़ा दिए थे मैंने अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे अपने ज़माने में। अंग्रेज़ों द्वारा बनाया गया वह जो कंपनी बाग है, उस कंपनी बाग में बहुत से सैलानी आते हैं। सैलानी अर्थात पर्यटक, घूमने वाले बहुत से लोग आते हैं। और यह तोप कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर खड़ी हुई है। ये उन लोगों को बताती है कि मैं बहुत ज़बर थी, बहुत शक्तिशाली थी उन दिनों में, और मैंने उस समय में, अपने समय में जब मुझे प्रयोग किया गया था, उस समय में मैंने बड़े-बड़े सूरमाओं के, बड़े-बड़े शूरवीरों के धज्जे उड़ा दिए थे, उन्हें मार डाला था। यह तोप अपनी शक्ति का वर्णन कर रही है, सैलानियों को एहसास दिला रही है कि अपने ज़माने में वह कितनी शक्तिशाली थी। अब तो बहरहाल छोटे लड़कों की घुड़सवारी से अगर यह फारिग हो तो उसके ऊपर बैठकर चिड़ियां ही करती हैं गपशप। कभी-कभी शैतानी में वे इसके भीतर घुस जाती हैं, खासकर गोरैये। वे बताती हैं कि दरअसल कितनी भी बड़ी हो तोप, एक दिन तो होना ही है उसका मुंह बंद।
अब यह तोप बेचारी निरीह सी कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर खड़ी है और अब यह बच्चों की घुड़सवारी का साधन बन जाती है। और अगर बच्चे उस पर घुड़सवारी नहीं कर रहे होते, उससे इसे फुर्सत मिलती है, तो उसके ऊपर चिड़ियाँ बैठ जाती हैं और बैठकर उसके ऊपर गपशप करती हैं, आपस में बतियाती हैं और कभी-कभी इसके भीतर घुस जाती हैं, खासकर गोरैये। यहाँ गोरैयों की विशेषता का वर्णन किया गया है कि गोरैया का घोंसला सबके घोंसलों से बहुत सुंदर होता है और बिल्कुल घर की तरह होता है, उसमें कमरे भी होते हैं। तो गोरैया का आ, गोरैया का वर्णन इसलिए किया गया है क्योंकि जो आम साधारण चिड़ियाँ होती हैं वे कहीं भी छोटा मोटा घोंसला बनाकर रह लेती हैं, लेकिन गोरैया को एक अच्छे सुंदर खूबसूरत घोंसले में रहने की आदत होती है। तो इसलिए यहाँ यह बताया गया है कि गोरैया तो इसके अंदर घुस जाती है और आजकल यह तोप शक्तिहीन हो गई है और शक्तिहीन होकर निरीह अवस्था में कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर खड़ी है और इसे निरीह देखकर बच्चे इसके ऊपर सवारी करते हैं और अगर बच्चों की सवारी से इसे फुर्सत मिल जाए, यह फारिग हो जाए उससे, तो चिड़ियाँ इसके ऊपर बैठ जाती हैं और इसके अंदर घुस जाती हैं, खासकर गोरैये। वे बताती हैं कि दरअसल कितनी ही बड़ी हो तोप, एक दिन तो होना ही है उसका मुंह बंद। अब तोप निरीह अवस्था में खड़ी है। किसी समय में अपने ज़माने में उसने बड़े बड़े सूरमाओं को मारा था, वह बहुत शक्तिशाली थी, लेकिन आज वह शक्तिहीन सी कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर खड़ी है। और इस बात से यह संदेश मिलता है कि कोई चीज़ कितनी भी बड़ी ताकतवर क्यों ना हो, कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना हो, एक ना एक दिन उसकी शक्ति का अंत हो ही जाता है। कोई कितना भी अत्याचारी क्यों ना हो, एक ना एक दिन उसके अत्याचारों का अंत हो ही जाता है। इसी तरह इस तोप ने अपने ज़माने में बड़े बड़े सूरमाओं को मारा था, बड़े बड़े शक्तिशाली शूरवीरों को मार गिराया था, लेकिन आज यह शक्तिहीन सी निरीह अवस्था में कंपनी बाग के द्वार पर खड़ी है।